मुंबई इंडियंस के कप्तान हार्दिक पांड्या के नाम एक अनचाहा रिकॉर्ड दर्ज हो गया है। मुंबई इंडियंस को आईपीएल के इस सीजन में लगातार तीसरी हार का सामना करना पड़ा है। इस हार के साथ ही हार्दिक आईपीएल में मुंबई इंडियंस के लिए पहले तीन मैच हारने वाले दूसरे कप्तान बन गए हैं। उन्होंने इस मामले में हरभजन सिंह की बराबरी कर ली है। हार्दिक मुंबई से पहले गुजरात टाइटंस की कप्तानी करते थे और इस दौरान उनका कार्यकाल काफी सफल रहा था। हार्दिक ने गुजरात को अपनी कप्तानी में विजेता बनाया, जबकि पिछले सीजन टीम उपविजेता बनकर उभरी। हार्दिक जब गुजरात के कप्तान बने थे तो टीम ने लगातार तीन मैच जीते थे, लेकिन मुंबई के लिए उनका प्रदर्शन इसके उलट रहा है। टीम को इस सीजन लगातार तीसरी हार का सामना करना पड़ा है। मुंबई को इससे पहले गुजरात टाइटंस ने छह रन से हराया था, जबकि टीम को सनराइजर्स हैदराबाद ने 31 रन से मात दी थी। आईपीएल के शुरुआती सीजन में हरभजन ने मुंबई की कमान संभाली थी और उनकी कप्तानी में टीम को पहले तीन मैचों में हार का सामना करना पड़ा था। उस सीजन मुंबई को आरसीबी ने पाँच विकेट से हराया था, जबकि चेन्नई सुपर किंग्स ने छह रन और पंजाब किंग्स ने छियासठ रनों से मात दी थी। आईपीएल के सत्रहवें सीजन में होम ग्राउंड पर अपना पहला मैच खेलने उतरी मुंबई इंडियंस की टीम ने पहले बल्लेबाजी की, लेकिन टीम ने पहले ही ओवर में रोहित शर्मा और नमन धीर का विकेट गंवाकर मुंबई इंडियंस 125 रन बना पाई। आईपीएल में राजस्थान ने मुंबई को हराकर जीत की हैट्रिक पूरी की। हार्दिक पांड्या की कप्तानी में मुंबई की टीम को लगातार तीसरी हार मिली। राजस्थान रॉयल्स के दो गेंदबाजों ने मुंबई इंडियंस की टीम के बल्लेबाजों पर आईपीएल के चौदहवें मैच में हल्ला बोल दिया। ट्रेंट बोल्ट ने तीन विकेट झटके। इसके बाद युजवेंद्र चहल ने भी तीन बल्लेबाजों को आउट किया। मुंबई इंडियंस से मिले 126 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी राजस्थान रॉयल्स को शुरुआती झटके लगे। यशस्वी जायसवाल, जोस बटलर और संजू सैमसन अच्छी शुरुआत के बाद अपना विकेट गवा बैठे। इसके बाद फॉर्म में चल रहे riyanprag ने एक बार फिर कमाल दिखाया। राजस्थान को riyanprag और शुभम दुबे ने सोलहवें ओवर में जीत दिलाई।